नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में ओम नमः शिवाय ज़रूर लिखें। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को बताएंगे कि वर्ष 2020 में श्रावण पूर्णिमा का दिनांक तिथि क्या है, पूर्णिमा तिथि कब से शुरू होगी, कब समाप्त होगी, सावन पूर्णिमा का क्या महत्व है, इस दिन क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, सावन पूर्णिमा से रिलेटेड संपूर्ण जानकारी देंगे कि सावन पूर्णिमा का त्यौहार हर क्षेत्र के लोग अपना कैसे कैसे मनाते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। फ्रेंड्स सबसे पहले जान लेते हैं कि वर्ष 2020 में श्रावण मास कब से शुरू है, कब समाप्त है। तो वर्ष 2020 में उत्तर भारत में सावन का महीना 6 जुलाई दिन सोमवार से शुरू होगा और 3 अगस्त दिन सोमवार को समाप्त होगा। वहीं दक्षिण भारत में सावन का महीना 21 जुलाई दिन मंगलवार से शुरू होगा और 19 अगस्त दिन बुधवार तक रहेगा। देश भर में सावन पूर्णिमा बड़ी धूमधाम से मनाई जाती है। उत्तर भारत में जहां श्रावण पूर्णिमा के दिन रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाता है, वहीं दक्षिण भारत में नारियल पूर्णिमा और अवनी अवित्तम सेलिब्रिटी की जाती है। मध्य भारत में सावन पूर्णिमा को कजरी पूनम और गुजरात में पवित्रोपना के रूप में मनाई जाती है। जहां आषाढ़ पूर्णिमा से अमरनाथ यात्रा शुरू होती है, वहीं सावन पूर्णिमा के दिन अमरनाथ यात्रा संपन्न होती है। मान्यता है कि सावन मास की पूर्णिमा तिथि को रुद्राभिषेक करने से भगवान महादेव सभी इच्छित कामनाओं की पूर्ति कर देते हैं। जैसा कि सब लोग जानते हैं कि श्रावण का महीना हिंदू धर्म के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है। इस पूरे महीने में, सावन के महीने में भगवान शिव की पूजा की जाती है। हिंदू धर्म के मुताबिक इस दिन पितरों का तर्पण करना चाहिए। कहा जाता है कि सावन पूर्णिमा के दिन गाय को चारा और मछलियों को आटे की गोलियां खिलाना काफ़ी शुभ माना जाता है। सावन पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अपनी पूर्ण कलाओं में होता है और इस दिन चंद्रमा की पूजा करके चंद्र दोष से मुक्त हुआ जा सकता है। शास्त्रों के मुताबिक इस दिन भगवान विष्णु और लक्ष्मी की पूजा का भी विधान है। विष्णु लक्ष्मी की पूजा करने से सुख संपत्ति की प्राप्ति होती है। क्योंकि सावन का महीना शिव को समर्पित है, इसलिए इस दिन भगवान शंकर का रुद्र रुद्राभिषेक करना चाहिए। श्रावण पूर्णिमा के दिन कई लोग जनेऊ पहनने और नए जनेऊ को धारण करने का कार्य भी करते हैं। लोग इस दिन कूसा निर्मित ऋषियों की स्थापना करके उनका पूजन, तर्पण और विसर्जन करते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि वर्ष 2020 में श्रावण पूर्णिमा 3 अगस्त को है। इस बार सूर्योदय से पहले ही भद्रा समाप्त हो रही है, इसलिए यह पूर्णिमा बहुत ही शुभ माना जा रहा है। पूर्णिमा तिथि कब से शुरू है, कब समाप्त होगी, वो मैं स्क्रीन पे दे रही हूँ, आप ध्यान से इसे देख लेंगे।
दोस्तों, जैसा कि जानते हैं आप लोग कि हर माह की पूर्णिमा का कोई ना कोई पर्व मनाया जाता है। इस दिन का भारतीय जनजीवन में अत्यधिक महत्व है। हर महीने की पूर्णिमा पर एक समय भोजन किया जाए और चंद्रमा या भगवान सत्यनारायण का व्रत करे तो हर तरह के सुख प्राप्त होते हैं, साथ ही समृद्धि और पद प्रतिष्ठा भी मिलती है। तो दोस्तों, आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको बहुत बहुत पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.